प्रदेश की तस्वीर बदलने वाली एजेंसियों में लोक निर्माण विभाग भी है, जो विकास की इबारत खड़ी करता है। एक बड़ा ब्रिज bhopal में बन रहा है। मंत्री जी हमारे साथ में Rakesh Singh जी, हम उनसे जानेंगे और क्या लक्ष्य हैं भविष्य के, वो भी जानेंगे। सर, आपने निरीक्षण किया, कई समस्याएं आपके सामने रखी, एक पूरी भुजा जो अभी उसका पूरा नहीं हो पा रहा है और सितंबर तक पूरी होगी लगता नहीं है, आपको क्या लगता है?
कोई भी कार्य करने के पहले एक प्लानिंग होती है, उस प्लानिंग के आधार पर समय सीमा तय होती है। लोक निर्माण विभाग की जो अपनी समय सीमा थी वो अपनी प्लानिंग के आधार पर थी, लेकिन जब उसमें बाकी के विभाग भी जुड़ जाते हैं, नगर निगम भी है या मेट्रो भी है, तो सारी कठिनाइयाँ मिलकर सबकी कठिनाइयाँ बन जाती हैं। उसके लिए मेट्रो वालों से भी बातचीत हुई है, उनके अधिकारियों से भी, पीडब्ल्यूडी के अधिकारियों की और जिला प्रशासन की संयुक्त बैठक हुई है। ये तय हुआ है कि लगभग 20 सितंबर तक वो अपना काम पूरा कर देंगे, तो हम उम्मीद करते हैं कि 30 सितंबर तक ये कार्य पूरा हो जाए, पूरा हो जाएगा।
नर्मदापुरम रोड यानी होशंगाबाद रोड पर एक बड़ी आबादी रहती है, वहाँ भी इस तरह के फ्लाईओवर की अब भविष्य में ज़रूरत पड़ेगी। इसी तरह से कोलार में भी रहने वाला है, वहाँ के लिए कोई प्लानिंग है?
देखिए, समय के साथ साथ ट्रैफिक और आबादी के बढ़ते हुए घनत्व के साथ साथ फिर ये निकाला जाता है कि उस रोड पर, उस स्थान पर ट्रैफिक कितना है, उसके आधार पर फ्लाईओवर डिज़ाइन होते हैं।
तो मेट्रो के अधिकारियों से भी जो है आप बता ही रहे हैं, बात हुई है, वो अपना काम तेज़ी से कर पाएँ, इसकी भी मॉनिटरिंग करेगा क्या राज्य सरकार करेगी? आप देखेंगे उसको।
देखिए, ये जिम्मेदारी तो मेट्रो की अपनी है, सबके अपने अपने तरीके हैं, एक्सपर्ट्स होते हैं, उनके काम में हम दखल नहीं दे सकते, हमारे काम में वो दखल नहीं दे सकते, लेकिन कोऑर्डिनेशन महत्वपूर्ण है और वो कोऑर्डिनेशन बन गया है और उस कोऑर्डिनेशन के साथ में कोशिश है कि समय सीमा के भीतर काम पूरा हो जाए।
बिल्कुल, तो आपने सुना मंत्री जी कह रहे हैं कि कोऑर्डिनेशन से ही काम बेहतर होता है और ये कोऑर्डिनेशन नगर निगम के बीच में, मेट्रो के बीच में और पीडब्ल्यूडी के बीच में बना रहे, इसकी कोशिश है। श्याम सिंह तोमर, Vistaar News के लिए कैमरा पर्सन नागेंद्र के साथ।